व्लड डोनेशन चैम्प लगाया जा रहा है उसी की लाइब तस्वीर आपको दिखा रहे हैं नमस्कार जी में संदीप हिसार से आये हैं जी सर कौन से ब्लड वेंक से आये हैं जी जिंदल होस्पिटल हिसार से कितनी रुकारमेंट आज लेक्या वलड की रुकारमेंट की पूरा करदेंगा हाँ जी अभी तो देखो जी लाइन भी लगे हुए है सो तो अमने ले भी लिए हमारे पास 25 बैगोर बचे जी उनको बाकी बेजना पड़ेगा जी जो आपने और भी कहीं कैम्प लगाए होंगे आपको यहां के कैम्प और बाहर के कैम्प में क्या डिफरेंस लिए गणाए पड़ जाते हैं डौनर कम नहीं रहते एक एक यूनट का क्या यूज होता है किस तरह से यूज करेंगे एक उनिट में और इसकी लिए निट उनिटा इसमें दो से थीन उनिट यूनिट मरीज की जान बचते है उसके इंदर प्लाजमा निकलता है पेक रेड़ बलड शैल व बातावन को सवस्त करने का बातावन काफी जनून था जी ने बहुत कर्या करने दे बहुत अच्छे कर्या किये जी अच्छा सोदा में आज बैठे हो आपको महौल किस तरह का लग रहा है यहां बहुत बढ़ी है जी समाज को आज गुरू जी की जरूरत है हाँ लगता है हम तो सोच नहीं के जल्दे जल्दे हमारे परम पुझे परम पिता जल्दे जल्दे बाहर आए जो ब्लड लेने के लिए यहां पर पहुंचे हुए हैं इनका कहना है कि जो डेरा सचा सोदा में इन्होंने लोगों के अंदर जजवा देखा है ब्लड डिनेट करने का ऐसा जजवा इन्होंने कहीं और नहीं देखा आपके क्या राय है ऐसे जोश के लिए जो यह लोग बता रहे हैं कि लाइनों में लोग खड़े हैं बलड डिनेट करने के लिए जितनी इनकी रॉक्वार्मेंट है वो कम्प्लीट हो चुकी है और और भी लोग लाइनों में खड़ी हैं लोगों को वापिस बेजा जा रहा है कि o